कैसे कैसे दिन देखने पड़ रहे हैं क्या कभी किसी ने सोचा था कि चोर सोने चानी की ज्वेलरी छोड सब्जियों पर हास साफ करेंगे सब्जियों के बढ़ते दामों से आमादमी के सासाथ लगता है चोर भी परिशान हो गए है तभी तो अब उनके निशाने पर सब्जिया आ गई है वो भी महंगी महंगी या यू कहें कि सब्जिया भी अब महफूस नहीं है जी हाँ आपको जानकर हैरानी होगी कि राजिस्थान के दॉसा जिले में चोर गहने और कीम्ती सामानों को छोड सबजियां चोरी कर रहे हैं दॉसा की कृषी उपज मंडी में स्थित आढ़त की दुकानों पर पिछले 10 दिनों में चोर 5 बार सबजी चोरी कर चुके हैं चोरों ने तीन दुकानों को निशाना बनाये हैं जिसमें 100 किलो प्याज और 200 किलो लस्टून के कटे चोरी हुए हैं मंडी में लगतार हो रही सबजी चोरी से वैपारी आक्रोशित हैं अब वो अंदोलन की रणनीती बना रहे हैं वैपारीों का साफ कह रहा है कि मंडी परशासन को जानकारी देने और पुलिस में FIR दर्च करने के बावजूद भी चोरी की वार्दाते रुकने का नाम नहीं ले रही हैं आपको बता दें कि दौसा में प्याज के भाव 60-70 रुपे किलो हैं तो वहीं लसुन 400 रुपे किलो विक्रा है माना जा रहे कि इसलिए सब्जी चोरों की नजर प्याज और लसुन पर है हाला कि सब्जी चोरी की इस घटना में पुलिस पर सवाल इसलिए उट रहे हैं क्योंकि सीसी टीवी फुटेज पुलिस के पास है तो अब तक चोरों की पहचान क्यों नहीं की गई क्यों सब्जी चोर पुलिस की पकड़ से दूर है